पहले मैं बता दूँ मेरा नाम है गोरफ और हम लोग बात कर रहा हैं, बनसल क्ल सिस अलीःगल की तरफ से, ठीक हैं? तो वर्टिकल टेंजेंट और वर्टिकल कस्प हम लोग आज यहां पर पढ़ने वाले हैं देखिए क्या होता है vertical tangent और क्या होता है vertical cusp उसके बारे में हम लोग यहाँ पर देखेंगे बिटा vertical tangent की अगर मैं यहाँ पर बात करूँ जैसे मान लिजिए हमारे पास कोई भी एक कर्व है किसी भी point पर अगर एक tangent बन रही है हमारे mind में अभी तक यही आता है मान लिजिए किसी point पर अगर कोई एक vertical tangent बन रही है तो उसे हम इस तरह से vertical tangent बोल देंगे या हम जानते हैं कि अगर कोई भी tangent vertical है तो उसका slope infinity या फिर minus infinity होगा क्योंकि विटा vertical है तो x-axis से बनने वाला angle 90 degree हो जाएगा 1090 is does not exist या हम बोल सकते हैं infinity या फिर minus infinity ये एक basic बात है अच्छा vertical tangent बैसे हम किसे बोलेंगे मैं यहाँ एक exact बताना चाहता हूँ आप से हमें feel होता है कई बार कि किसी point पर continuous होना चाहिए function तभी बहाँ पर vertical tangent या normally tangent बनती है लेकिन vertical tangent का थोड़ा सा concept different है हमें यहाँ continuity से इसका कोई भी लेना देना नहीं है जैसे कि अगर आप कुछ books में देखेंगे या internet पर search करेंगे तो यहाँ पर signum x जो हमारा function है उसमें भी signum x function में भी हमें x equal to 0 पर vertical tangent मिल जाता है ठीक है खैर अभी उस पर हम बादें बात करेंगे पहले हम लोग general बात करते हैं तो vertical tangent की अगर मैं यहाँ पर बात करूँ vertical tangent तो at x equal to a if lhd and rhd both are infinity or minus infinity but not both ध्यान रखें फिर से सुन लीजे lhd and rhd either both must be plus infinity or must be both must be minus infinity it must not like must not be like this कि one will be infinity and one will be minus infinity ऐसे नहीं होना चाहिए या तो दोनों infinity होने चाहिए या फिर दोनों minus infinity होने चाहिए तब हम बोलेंगे कि हाँ इस point पर हमारे function पर vertical tangent exist करता है अच्छा अब हम लोग बात करेंगे कि अगर एक तरफ infinity आ जाए और एक तरफ minus infinity आ जाए lhd और rhd में तब क्या होगा तो अगर हम लोग बात करने vertical cusp की vertical cusp ये तब होता है कि अगर कोई भी हमारा function if fx is continuous at x equal to a and lhd tends to infinity and rhd tends to minus infinity और lhd minus infinity हो जाए and rhd infinity हो जाए मेरा मतलब ये है कि lhd and rhd में से एक infinity हो plus infinity and दूसरा minus infinity हो और function इस x equal to a पर continuous हो तब हम बोलते हैं कि इस point पर vertical cusp है ये कुछ ऐसा आप देख सकते हैं इसको vertical cusp means ऐसा कुछ ये x equal to a point पर ऐसा कुछ होगा ठीक है लेकिन अगर हम बात करें vertical tangent की तो vertical tangent मान लीजिए मेरे पास कुछ ऐसा एक ये function है मैं मान लेता हूँ ये x की पाबर 1y3 एक मेरे पास function है y equal to x की पाबर 1y3 तो यहाँ पर क्या होगा चाहे आप इस x equal to 0 पर दोनों ही side minus infinity होगे ये पक्का है तो इसका मतलब ये हुआ कि जिस point पर भी आपको vertical tangent चाहिए हो उस पर continuity की बात आप ना करें सिर्फ क्या देखें आप lhd निकाले, rhd निकाले दोनों infinity हो जाएं या दोनों minus infinity हो जाएं तो उस पर vertical tangent है हाँ अगर आप vertical cusp चेक करना चाहते हैं किसी point पर तो उस point पर function continuous होना चाहिए दूसरी बात lhd और rhd में से एक की value plus infinity होनी चाहिए और दूसरे की value minus infinity होनी चाहिए तब ही हम बोलेंगे कि इस point पर vertical cusp है तो आप चाहिए समझ गए हैं कि vertical tangent कब बोलना है और vertical cusp कब हमें बोलना है ठीक है अभी कुछ examples देखते हैं मान लीजिए हमारे पास यह example है fx equal to x की power 1 by 3 अगर मैं बात करूं x tends to plus x tends to 0 plus पर 0 के right side में मैं अगर f dash की बात करूं f dash x की जिसे हम क्या बोल सकते हैं rhd हम लोग यहां पर बोल सकते हैं तो जब मैं rhd पर बात करूंगा 0 plus पर बात करूंगा मैंने f dash निकाला x की power 1 by 3 का कितना आ गया 1 by 3 into 1 upon x की power 2 by 3 जब मैं x को 0 plus रख रहा हूं तो ये 1 upon 3 into plus infinity बेटा आ जाएगा मतब finally हो गया plus infinity अगर मैं lhd की बात करता हूं x equal to 0 पर ही means f dash x limit x tends to 0 minus तो बेटा ये मेरे पास आने वाला है 1 इस तरह पहले मैंने differentiate कर दिया जब 0 minus भी रख रहा हूं तो भली वो minus 0 है लेकिन उपर से बेटा वो power 2 by 3 है आप इस ऐसे भी बोल सकते हैं कि x की पाबर 1 by 3 का square 2 by 3 का मतलब ये भी तो हुआ न तो वो जब minus जो होगा x को जब आप 0 minus रखेंगे तो उपर से square होके वो plus 0 बन जाएगा मतलब finally plus infinity आएगा तो क्योंकि lhd, rhd दोनों ही plus infinity है x equal to 0 पर इसका मतलब यहाँ पर एक vertical tangent है ठीक है यहाँ पर हमें दिख भी रहा है vertical tangent यहाँ पर पर हमें clearly दिख भी रहा है ठीक है इस diagram में आप देख भी सकते हैं कि अगर एक हमने tangent row की x equal to 0 point पर तो वो एक vertical दिख रही है ठीक है और देखते हैं अगर मैं बात करूँ इस function की fx equal to x की power 2 by 3 और यहाँ पर अगर मैंने lhd निकाली lhd means limit x tends to 0 minus मैंने इसको differentiate किया तो 2 by 3 1 upon x की power 1 by 3 अगर मैं 0 minus पर बात कर रहा हूं तो बैटा minus infinity आएगा अगर मैं यहाँ पर rhd की बात करूँ means 0 plus पर इसका derivative निकालू तो 2 by 3 1 upon x की power 1 by 3 तो यह कितना आ रहा है यहाँ पर क्योंकि 0 plus रख रहा है तो यहाँ पर plus infinity तो यहाँ lhd minus infinity है rhd plus infinity है इसका मतलब यहाँ vertical tangent नहीं होगा अच्छा function continuous हमें दिख रहा है साफ साफ चुकर lhl equal to rhl था इसका इसका मतलब यहाँ vertical cusp होगा vertical cusp होगा तो आप समझ सकते हैं कि आपको कैसे चेक करना है vertical cusp और vertical tangent vertical cusp के लिए graph should be continuous at that point और lhd और rhd में से एक plus infinity और एक minus infinity होना चाहिए मैं फिर से बोल रहा हूँ यह बात जैसे मैं signum x function की बिटा अगर यहाँ पर बात करूं तो आपको पता है कि signum x जो function है इसका आपने graph भी सभी ने देखा है x equal to 0 पर यह 0 होगा 0 के right side में यह 1 के सामने रहेगा 0 के left में यह minus 1 पर रहेगा यह मेरे पास y equal to signum x का function है तो आप जैसे देख पा रहे हैं कि x equal to 0 पर यह function discontinuous है यह function discontinuous है लेकिन अगर मैं यहाँ lhd और rhd की बात करूँ तो lhd क्या हो जाएगा बिटा f0 minus f of 0 minus h upon h limit h tends to 0 f0 is 0 minus minus 1 यह मेरे पास हो गया बिटा 0 minus मतब 0 से थोड़ा चोटा तो signum function minus 1 बन देगा upon यहाँ पर हो गया बिटा kितना h तो limit h tends to 0 जब मैं करूँगा तो minus से minus खतम हो गया यह plus infinity आएगा similar manner में अगर मैं rhd की बात करूँ तो f0 plus h minus f0 upon h limit h tends to infinity तो यह आगया बिटा 1 minus 0 upon h और यहाँ जब आप h को 0 रखेंगे तो यहाँ भी कितना हो जाएगा मेरे पास यह भी plus infinity तो दोनों भले function continuous नहीं है x equal to 0 पर लेकिन lhd और rhd दोनों तरह plus infinity है इसका मतलब यह क्या हो गया बिटा हमारे पास signum x function जो है वो at x equal to 0 vertical tangent represent करता है vertical tangent बनता है इस function में vertical tangent at x equal to 0 यहाँ पर बिटा मेरे पास होगा बात समझ में आ रही है आप लोगों को तो आप समझ गये होंगे कि vertical tangent के case में continuous discontinuous नहीं देखा जाएगा सिर्फ lhd rhd देखी जाएगी लेकिन vertical cusp के case में continuous चाहिए function उस point पर और तब lhd rhd में से एक plus infinity और एक minus infinity देखा जाएगा ठीक है यह हम लोग function देख सकते हैं इसमें क्या है बेटा अगर हम लोग इसको भी lhd और rhd देख रहे हैं तो इसका lhd rhd में से एक plus infinity आ रहा है इसका rhd जो है बो बेटा plus infinity आ रहा है इसका जो lhd ए at x equal to 0 बो minus infinity आ रहा है और function continuous x equal to 0 पर क्योंकि lhl equal to rhl equal to f of 0 था तो function continuous था तो function continuous and lhd rhd में से एक plus infinity और एक minus infinity इसका मतलब हमारे पास क्या हो गया कि यहां पर हमारे पास vertical cusp होगा vertical cusp होगा तो आप शायद समझ गए हैं कि vertical cusp कैसे check करके बताना है और vertical tangent कैसे हमें check करके बताना है तो आज के लिए हम लोग जो है सिर्फ यहीं तक बटा हमें समझना था यह दो बाते यह concept जो है अगर आपको थोड़ा सा भी confusion है तो आप directly जो है हमारे channel पर comment बगएरा करके और detail में आगे से पूछ सकते हैं और ऐसे और concept जानने के लिए हमारे बंसल अलीगड के channel के साथ आप जुड़े रहिए और अगर आप aspirant है 11th में आने वाले है 10th में आने वाले है या आप 7th class से 12th class तक कहीं भी अगर आप JE के लिए enroll होना चाहते हैं तो आप बंसल classes अलीगड सीधे Google पे सर्च करके यहां contact कर सकते हैं हमारे यहां पर online classes available है as well as after lockdown these classes will be offline also okay, thank you